ये कहानी एक जंगली कबीले की है, जहाँ एक Naru नाम की लड़की को दिखाया जाता है, जिसका सपना होता है कि वह एक दिन बहुत बड़ी शिकारी बने। इसीलिए वह एक दिन अपने कुत्ते के साथ शिकार कर रही होती है। दरअसल उसके सामने एक हिरन होता है, जिस पर हमला करने के लिए वह घात लगाकर बैठी होती है कि तभी वहाँ एक अजीब सी आवाज़ होती है, जिसे सुनकर हिरन वहाँ से भाग जाता है। अब Naru उसका पीछा करती है, लेकिन तब तक हिरन वहाँ से जा चुका होता है। तभी उसका ध्यान आसमान की तरफ़ जाता है, जहाँ उसे एक अजीब सी चीज़ दिखाई देती है, जो तेज रोशनी के साथ बादलों में कहीं गायब हो जाती है। उसने ऐसी चीज़ पहली बार देखी होती है, इसीलिए उसे लगता है कि ये किसी तरह का पक्षी है। दरअसल ये एक बहुत बड़ा स्पेसशिप होता है, जो धरती पर आ चुका है। जब Naru अपने घर आकर अपने भाई Taabe को बताती है कि आज उसने आसमान में एक बहुत बड़े पक्षी को देखा और वह उसका शिकार करना चाहती है तो उसके भाई को उसकी बातों पर यकीन नहीं होता है और वह बताता है कि जंगल में ऐसा कोई भी पक्षी नहीं है। अब कहानी में Naru की माँ को दिखाया जाता है जो कबीलाई लोगों के लिए दवाई बनाती है। वह Naru को उदास देखकर कहती है कि उसे शिकार के अलावा और कामों पर ध्यान देना चाहिए, जिनमें वह अच्छी है। लेकिन Naru की जिद होती है कि उसे शिकारी ही बनना है। तभी Naru की माँ उसे जंगल से किसी खास तरह के फूल लाने के लिए भेजती है, जिनका इस्तेमाल वह दवाई में करने वाली है। अब जब Naru जंगल में फूल तोड़ रही होती है, तभी उसे वहाँ कुछ हलचल महसूस होती है और जब वह पास जाकर देखती है तो उसे पता चलता है कि उसके कबीले के एक आदमी को शेर उठाकर ले गया है, जिसे कबीलाई लोग ढूंढ रहे होते हैं। अब Naru भी उनके साथ आना चाहती है, लेकिन उसके कबीलाई लोग उसे साथ ले जाने से मना कर देते हैं, क्योंकि Naru को शिकार करना नहीं आता है। तभी उसका भाई कहता है कि Naru को दवाइयों की अच्छी जानकारी है, अगर उनका साथी ज़िंदा मिल गया तो Naru उसका इलाज कर सकती है, जिसके बाद Naru को उनके साथ जाने का मौका मिल जाता है। थोड़ी देर बाद कबीलाई लोगों को उनका वह साथी मिल जाता है जो बुरी तरह जख्मी होता है, लेकिन अभी भी उसकी साँसें चल रही होती हैं, जिसके बाद Naru उसके जख्मों पर दवाई लगाती है और उसे वे फूल खिलाती है जिन्हें खाने से उसके शरीर का खून ठंडा हो जाएगा और उसका बहना रुक जाएगा। अब उसके साथ ही उस घायल आदमी को लेकर वहाँ से जाने लगते हैं, लेकिन Naru का भाई Taabe उस शेर का शिकार करना चाहता है, इसीलिए वह जंगल में रुक जाता है। अब Naru भी उसके साथ शेर का शिकार करना चाहती है, इसीलिए वह अपने भाई के साथ रुकने की जिद करती है। तभी वह देखती है कि वहाँ बहुत बड़े बड़े पैरों के निशान हैं, जो देखने में किसी दानव जैसे लगते हैं। तभी वह एक सांप को देखती है जिसे किसी ने बेरहमी से मार दिया है और उसकी खाल को भी निकाल लिया होता है। वह ये बात अपने भाई को बताती है, लेकिन उसका भाई कहता है कि अभी हम शेर की गुफा के पास हैं, इसीलिए उन्हें शिकार पर ध्यान देना चाहिए। Taabe कहता है कि वह शेर को लालच देकर गुफा से बाहर लाएगा, जिसका शिकार करने के लिए तुम्हें तैयार रहना होगा। अब Naru और उसका एक साथी पेड़ पर बैठ।
बैठकर शेर के आने का इंतजार कर रहे होते हैं कि तभी अचानक से शेर उसके साथी को मार देता है। अब जैसे ही शेर अटैक करने के लिए Naru की तरफ बढ़ता है, तभी आसमान में एक तेज रोशनी होती है, जिसकी वजह से Naru का ध्यान भटक जाता है और वह पेड़ से गिर जाती है। जब वह उसकी आंख खुलती है तो वह अपने आप को अपने घर पाती है। तभी उसकी माँ बताती है कि तुम पेड़ से गिरने के बाद बेहोश हो गई थी, जिसके बाद तुम्हारा भाई तुम्हें यहाँ लेकर आया और उसने शेर को भी मार दिया है। अब Taabe उस शेर को अपने कबीलाई लोगों के सामने लेकर आता है, जिसके बाद सभी कबीलाई लोग उसकी बहादुरी देखकर खुश होते हैं और उसे कबीले का नया सरदार बना दिया जाता है। अब Naru का मन बहुत उदास हो जाता है क्योंकि वह शिकार करने में नाकामयाब हो गई, लेकिन वह साबित करना चाहती है कि वह भी शिकार कर सकती है। इसीलिए वह अगले दिन जंगल में जाती है, जहां उसे एक बार फिर से वही पैरों के निशान मिलते हैं जो बहुत बड़े हैं। अब वह उन निशानों का पीछा करते हुए आगे बढ़ती है, जिसके बाद हमें उस एलियन को दिखाया जाता है जो अनविजिबल है, जो उस एलियन शिप से धरती पर उतरा था और जंगल में जो Naru को निशान मिले थे वह भी इसी Predator के होते हैं। वहीं Naru जब आगे बढ़ रही होती है तो वह एक दलदल में फंस जाती है, लेकिन उसके पास रस्सी में बंधी एक कुल्हाड़ी होती है, जिसे वह किसी तरह पेड़ में फंसाकर उस दलदल से बाहर आ जाती है। तभी वह एक भालू को देखती है, जिसका शिकार करने के लिए वह अपने धनुष को तैयार करती है, लेकिन तभी उसकी प्रत्यंचा टूट जाती है और भालू भी उसे देख लेता है। अब भालू उसे मारने के लिए उसकी तरफ तेजी से बढ़ता है कि तभी वह अपने आप को बचाने के लिए पेड़ की जड़ों में छिप जाती है। अब भालू का आकार बहुत बड़ा होता है, इसीलिए वह पेड़ की जड़ों में नहीं पहुंच पाता, जिसके बाद वहां से वह जाने लगता है कि तभी उसके सामने वह अनविजिबल एलियन आ जाता है, जिसे भालू देख लेता है और उस पर हमला कर देता है। अब उन दोनों के बीच जबरदस्त फाइट शुरू हो जाती है, लेकिन वह Predator उस विशाल भालू को आसानी से मार देता है और जब उसके ऊपर भालू का खून गिरता है तो Naru भी उसे देख लेती है, जिसे देखकर वह डर जाती है और अपनी जान बचाने के लिए नदी में कूद जाती है, जिसे वह Predator भी देख रहा होता है। जब वह भाग रही होती है तो वहां उसके कबीले के लोग भी आ जाते हैं, जिन्हें Naru के भाई ने Naru को ढूंढने के लिए भेजा होता है। अब Naru उन्हें जब इस घटना के बारे में बताती है तो उसकी बातों पर कोई भी यकीन नहीं करता है। तभी वहां वह एलियन भी आ जाता है, जहां हमें उसका असली चेहरा दिखता है, जिसके बाद वह एक एक करके सभी को मारने लगता है और इससे पहले कि वह Naru पर भी हमला करता, वह अपने हाथ खोलकर वहां से भाग जाती है। अब Naru को उसका एक साथी मिलता है जो वहां से बचकर भाग आया था। अब जब वह एलियन पर निशाना लगा रहा होता है तभी Naru उसके चेहरे पर लेजर लाइट्स देखती है, जिन्हें देखकर वह समझ जाती है कि Predator ने उन्हें देख लिया है और वह जल्दी ही उन पर हमला करने वाला है, जिसके बाद वे दोनों वहां से भागना शुरू कर देते हैं, लेकिन वह Predator उस लड़के को मार देता है। अब जब Naru जंगलों की तरफ भाग रही होती है कि तभी उसका पैर एक ट्रैप में फंस जाता है। Naru उसे निकालने की बहुत कोशिश करती है, लेकिन तब तक वह एलियन वहां आ जाता है, लेकिन उसे Naru से कोई खतरा महसूस नहीं होता है, इसीलिए वह उसे छोड़ देता है। तभी वहां कुछ लोग आते हैं जिनके पास हथियार हैं और वे Naru को पकड़कर यहाँ से ले जाते हैं। दरअसल ये लोग जंगली शिकारी होते हैं जो जानवरों को मारकर उनकी खाल निकाल लेते हैं और पैसे कमाने के लिए बाजार में बेच देते हैं। तभी Naru के पास एक आदमी आता है जो Naru से उस एलियन के बारे में सब कुछ बताने को कहता है। उन्हें लगता है कि ये Predator एक शिकारी है जिसे सबसे ताकतवर जीव की तलाश है, लेकिन Naru उन्हें कुछ भी नहीं बताती है। तभी वह देखती है कि इन शिकारियों ने उसके भाई को भी बंदी बना लिया है, जिसके बाद उन दोनों को एक पेड़ से बांध दिया जाता है ताकि जब वह Predator इन्हें मारने आए तो ये लोग उसका शिकार कर सकें, जिसके लिए उन्होंने वहां पूरा जाल बिछाया होता है। तभी वहां वह एलियन आ जाता है जो इस बार पूरी तरह विजिबल होता है और जब वह Taabe और Naru की तरफ बढ़ रहा होता है जिसे देखकर Taabe डर जाता है। तभी Naru कहती है कि ये Predator शिकार को नहीं मारता बल्कि शिकारियों को मारता है, इसलिए उन्हें डरने की जरूरत नहीं है। तभी उस एलियन का पैर एक ट्रैप में फंस जाता है और वह दर्द से बुरी तरह चिल्लाने लगता है। तभी सभी शिकारी आकर उसे पकड़ने की कोशिश करते हैं, लेकिन ये Predator बहुत ताकतवर होता है और उसके हथियार भी बहुत आधुनिक होते हैं जिनसे वह उन सभी को मारने लगता है। तभी एक आदमी उसके हेलमेट में गोली मार देता है जो पलट कर उसे ही लग जाती है। तभी वह एलियन एक खास तरह की डिवाइस एक्टिवेट करता है जिसके अंदर से तीन अजीब तरह की डिवाइस निकलती हैं और वे एक बार में ही सभी शिकारियों को खत्म कर देती हैं। अब Naru भी किसी तरह रस्सी को काट देती है, जिसके बाद उसका भाई कहता है कि यहाँ से निकलने के लिए उन्हें एक घोड़े की जरूरत है और वह घोड़ा लेने के लिए चला जाता है। Naru भी अपने उस डॉग को लेने चली जाती है जो शिकारियों के कैंप में बंधा है। तभी Naru देखती है कि वहाँ कई सारे शिकारी मौजूद हैं, जिसके बाद उनके बीच लड़ाई शुरू हो जाती है। लेकिन Naru एक बेहतरीन योद्धा होती है और इसीलिए वह एक एक करके सभी को मार देती है और अपने डॉग को भी वहां से आजाद कर देती है। तभी वहां एक आदमी आता है जो Naru पर गन तान देता है। ये वही आदमी होता है जो Naru से उस एलियन के बारे में पूछ रहा था। वह Naru से कहता है कि अगर वह उसके जख्म पर दवाई लगा दे तो वह उसे बंदूक चलाना सिखाएगा। दरअसल इस लड़ाई में उसका एक पैर कट चुका है। अब Naru उसकी तकलीफ को देखकर उसके जख्मों पर दवाई लगाती है और उसे वह फूल खिलाती है जिन्हें खाने से शरीर में बह रहा खून ठंडा हो जाता है। तभी वहां वह एलियन भी आ जाता है जिसे देखकर वह आदमी मरने की एक्टिंग करने लगता है और एलियन भी उस आदमी को मरा हुआ समझकर छोड़ देता है, क्योंकि वह सिर्फ इंसानों की बॉडी से निकल रही हीट को ही महसूस कर सकता है और उन फूलों को खाने की वजह से उस आदमी की बॉडी ठंडी पड़ गई है। वहीं Naru भी ये सब कुछ देख रही होती है, लेकिन तभी गलती से एलियन का पैर उस आदमी के ऊपर रख जाता है और वह जैसे ही दर्द से चिल्लाता है कि तभी वह Predator उसे मार देता है। तभी वहां Naru का डॉग भी आ जाता है जिसे एलियन मारने वाला ही होता है कि तभी Taabe उस Predator पर हमला कर देता है, जिसकी वजह से उसका हेलमेट नीचे गिर जाता है, जिसकी लेजर लाइट्स एक पेड़ से जाकर टकराती हैं। अब एलियन जितने भी अटैक करता है उसका निशाना उस पेड़ पर जाकर ही लगता है जहां वे लेजर लाइट्स पड़ रही होती हैं, यानी कि वह उस हेलमेट के बिना निशाना नहीं साध सकता, जिसका फायदा उठाकर Taabe उस पर लगातार हमले करता है। तभी अचानक से वह एलियन गायब हो जाता है और पीछे से Taabe पर हमला करके उसे मार देता है। अब Naru भी उस एलियन के सामने नहीं टिक सकती, इसीलिए वह वहां से भाग जाती है। अब उसे अपने भाई की मौत का अफसोस होता है, इसीलिए उसके अंदर बदले की आग जल रही होती है जो वह उस एलियन से बदला लेना चाहती है। तभी वह देखती है कि नदी के पार एक शिकारी है जिस पर Naru हमला कर देती है और उसे एलियन का चारा बनाकर जंगल में ले आती है। वह उसके हाथ में हथियार भी पकड़ा देती है ताकि एलियन को उस आदमी से खतरा महसूस हो और Naru उन फूलों को खा लेती है जो शरीर को ठंडा कर देते हैं ताकि वह Predator उसे ना देख सके। अब उस आदमी की आवाज़ सुनकर एलियन भी वहाँ आ जाता है, जो उस शिकारी को मार देता है। Naru भी पीछे से उस पर गन से हमला कर देती है और इससे पहले कि वह खुद को संभाल पाता, वह उसका हेलमेट लेकर वहाँ से भाग जाती है। अब वह उस हेलमेट को ऐसी जगह लाकर रख देती है जहाँ उसने एलियन के लिए पूरा जाल बिछाया हुआ है और जब वह एलियन उसे ढूंढता हुआ वहाँ आता है तो वह उस पर कुल्हाड़ी से हमला कर देती है। लेकिन एलियन बहुत ज़्यादा शक्तिशाली होने की वजह से उसे दूर फेंक देता है और उसे मारने के लिए अपना हथियार निकालता है कि तभी वहाँ Naru का डॉग आकर उसे बचा लेता है। इस लड़ाई में Naru उस एलियन के एक हाथ को काट देती है और उसके शरीर पर कई सारे जख्म देती है, जिसके बाद वह उस एलियन को दलदल में गिराने में कामयाब हो जाती है। दरअसल ये सब Naru के प्लान का हिस्सा होता है। वह उस एलियन को इस जगह लेकर आना चाहती थी। अब जैसे ही वह एलियन Naru को मारने के लिए अपना हथियार निकालता है तो उसके हेलमेट में लगी वह लेजर लाइट्स भी जलने लगती हैं, जिसे Naru ने जानबूझकर ऐसी जगह रखा था जहाँ से उसकी लेजर लाइट्स एलियन के सर पर आकर टकराएं। और अब जैसे ही एलियन Naru पर हमला करता है तो उसका वेपन उसके ही सर में जाकर लगता है, जिसकी वजह से उस Predator की मौत हो जाती है। अब Naru वापस अपने कबीलाई लोगों के पास आती है और उसके हाथ में उस एलियन का सर होता है जिसने उसे मार दिया है। उसकी बहादुरी देखकर उसे कबीले का नया मुखिया बना दिया जाता है और इस तरह Naru का शिकारी बनने का सपना भी पूरा हो जाता है। लेकिन वह इस लड़ाई में अपने भाई और कबीले के कई लोगों को खो देती है और इस तरह ये कहानी खत्म होती है। कमेंट करके बताइए कि ये कहानी आपको कैसी लगी। अब मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।